नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं Prince Sir आपको इस यूट्यूब चैनल पर सोशियोलॉजी सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ। मेरा यूट्यूब चैनल प्रिंस इक्कीस पांडे और इसके साथ मेरा मोबाइल नंबर है नाइन एट एक second nine eight zero seven seven eight one six four zero, जिस पे आपको सोशियोलॉजी संबंधित एनी क्वेरीज हो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि वीडियो शुरू करने से पहले हमारी ZOOM app पे online class sociology की सुबह आठ से दस बजे के बीच में रनिंग में है। आप अगर क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं ZOOM app की तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करिए, आपको उससे संबंधित जो भी डिटेलिंग होगी आपको बता दिया जाएगा। इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं पर डे ZOOM app की क्लास को आधार मानकर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता कराता हूँ। इस वीडियो में मैं क्वेश्चंस वही क्वेश्चंस लेके आता हूँ जो मॉर्निंग में मैंने कराया है और क्वेश्चंस से संबंधित मैं व्याख्या आपको प्रोवाइड करता हूँ। इसके साथ ही हमारा UGC NET का प्रथम प्रश्न पत्र भी सीरीज चल रहा है। अगर आप उससे संबंधित भी अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, चाहे वो मटेरियल से संबंधित हो चाहे वो क्लास से संबंधित हो। और उसका भी मैं वीडियो आपको एक वीडियो में प्रोवाइड करता हूँ UGC NET के प्रथम प्रश्न पत्र से संबंधित। तो आइए हम देखते हैं इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है, आधुनिक भारत में, ध्यान सुनिएगा, आधुनिक भारत में निम्नलिखित में से कौन एक सामाजिक रूप से जटिल समस्या मानी जाती है जिससे राजनीतिक प्रेरित है, जिस जिसे राजनीतिक प्रेरित माना जाता है? जातिवाद, बेकारी, निर्धनता, सांप्रदायिकता। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आधुनिक भारत में एक समाज जटिल सामाजिक समस्या है और वो समस्या जातिवाद तो है ही है, उससे ज़्यादा से ज़्यादा जो राजनीतिक प्रेरित माना जाता है वो है सांप्रदायिकता। सांप्रदायिकता और जातिवाद दोनों है, बट अप्रोप्रिएट आंसर आपका हो जाएगा सांप्रदायिकता। अब सांप्रदायिकता होता क्या है? कम्युनलिज्म। सांप्रदायिकता होता ये है कि इसमें किसी धर्म संप्रदाय के लोग, किसी एक समूह या समा संप्रदाय के लोग क्या होता है, वो किसी धर्म विशेष को श्रेष्ठ मानते हैं कंपेयर टू अदर रिलीजन के, राइट। तो इस समूह या धर्म संप्रदाय के लोग ये होते हैं और उसके आधार पर फिर वो संघर्ष करते हैं और संघर्ष क्या होती है, हिंसात्मक संघर्ष में परिवर्तित होती है। इसी को कहा जाता है सांप्रदायिकता। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पहले का, ए का वन का बी। सेकंड क्वेश्चन, सांप्रदायिकता जैसी गंभीर सामाजिक समस्या की उत्पत्ति किस काल में हुई? ध्यान सुनिएगा, सांप्रदायिकता जैसी गंभीर सामाजिक समस्या की उत्पत्ति किस काल में हुई, प्रारंभ हुई? ये आप तुरंत रट लीजिए इसको ऐसे ही, ब्रिटिश काल में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, सांप्रदायिकता सम, की समस्या संबंधित है।
धार्मिक स्वार्थ से, सामाजिक स्वार्थ से, आर्थिक स्वार्थ से, राजनीतिक स्वार्थ से। अभी मैंने आपको जस्ट पहले वाले क्वेश्चन बताया था कि सांप्रदायिकता ऐसी अवधारणा है जो किसी धर्म विशेष को वरीयता देने के नाम पर क्या होती है, उत्पत्ति होती है, ठीक है, सांप्रदायिकता। तो सांप्रदायिकता तो इसमें क्या हो जाएगा, धार्मिक स्वार्थ इसमें क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांप्रदायिकता का तात्पर्य क्या है? क्वेश्चन है सांप्रदायिकता का तात्पर्य क्या है? समूह पर आधारित हित, धर्म व भाषा पर आधारित विशेष हित, समूहवाद, भाषावाद। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर, यानी धर्म व भाषा पर आधारित विशेष हित, अभी मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांप्रदायिकता में किस हित को सर्वोपरि माना जाता है? ध्यान सुनिएगा, सांप्रदायिकता को किस हित में, सांप्रदायिकता में किस हित को सर्वोपरि माना जाता है? राष्ट्रीय हित, राजनीतिक हित, समूह विशेष का हित, सामाजिक हित। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, समूह विशेष का हित। वो समूह विशेष कौन? धर्म आधारित समूह, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजों ने सांप्रदायिकता की भावना का संचार किस रूप में किया? ध्यान सुनिएगा, अंग्रेजों ने सांप्रदायिकता की भावना का संचार किस रूप में किया? तो सामाजिक शासन प्रणाली के रूप में, शासन करने का नैतिक प्रयास, शासन करने का भौतिक प्रयास। इसमें क्या हो जाएगा, फूट डालो शासन करो। ये बहुत इंपॉर्टेंट उक्ति है, अंग्रेजों के सम, अंग्रेजों के द्वारा दी गई थी, फूट डालो और शासन करो। ये सांप्रदायिकता की भावना के संचार करने में महत्वपूर्ण योग देता है यह कथन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांप्रदायिकता को किस रूप में जाना जाता है जो धार्मिक आधार पर मतभेद का परिचायक है? समुदाय विशेष के हित भेद, समूह विशेष के हित, संस्था विशेष के हित। इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी आंसर होगा इस करेक्ट आंसर, ठीक है। सांप्रदायिकता किसी भी संबंध में हो सकती है, ठीक। तो समूह, समाज विशेष के हित, संस्था विशेष के हित, समुदाय विशेष के हित, ठीक है। वैसे इसमें एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, अगर मुख्यतः यहाँ पर पूछा जाए तो इसमें आंसर डी ना होकर ए होना चाहिए, लेकिन अगर सामान्य रूप में सांप्रदायिकता का स्वरूप देखा जाए तो यहाँ पर ए बी सी डी चारों होगा आंसर, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मुख्यतः यहाँ पर आंसर मान रहा है ये। तो सांप्रदायिकता को किस रूप में जाना जाता है? धार्मिक आधार पर समुदाय विशेष के हित इसमें शामिल होते हैं, समाज विशेष के भी हित शामिल होते हैं, संस्था विशेष के, लेकिन ये सब हुई इसमें नहीं होंगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, धार्मिक आधार पर उत्पन्न सांप्रदायिकता की चरमोत्कर्ष बिंदु का परिणाम माना जाता है। ध्यान सुनिएगा, धार्मिक आधार पर उत्पन्न सांप्रदायिकता की चरम कर्ष बिंदु परिणाम माना जाता है? सांप्रदायिक सौहार्द, सांप्रदायिक दंग कृत्य, सांप्रदायिक दंगे, सांप्रदायिक व्यवस्था। तो इसमें क्या हो जाएगा? सांप्रदायिक दंगे, यानी धार्मिक आधार पर जो सांप्रदायिकता उत्पन्न होती है उसका सबसे उच्चतम बिंदु ये होता है कि संप्रदाय विशेष के द्वारा किसी अन्य संप्रदाय विशेष के संबंध में तुलना में एक दूसरे के विरोध में एक दूसरे के बीच में क्या होता है, दंगे उत्पन्न होते हैं। निम्नलिखित में से किसे सांप्रदायिकता का मूल कारण माना जाता है? समानता, असमानता, संकीर्ण मानसिकता, हित। तो इसमें जानते क्या हो जाएगा? इसमें संकीर्ण मान मानसिकता, मतलब ऐसा कोई अलग नहीं है, कोई एक संप्रदाय दूसरे संप्रदाय से अलग नहीं है, कोई धर्म एक धर्म नहीं है, या संविधान के द्वारा इस असमान नहीं माना गया है धर्मों को, ठीक है। लेकिन फिर भी लोगों के मन मस्तिष्क में संकीर्णता उत्पन्न है कि हमारा धर्म क्या है, एक कहेंगे कि खतरे में है और दूसरे का धर्म क्या है, खतरे में नहीं है, ठीक है। ये संकीर्ण मानसिकता। तो सबसे बड़ा मुख्य कारण क्या है, सांप्रदायिकता का मूल कारण क्या माना जाता है? संकीर्ण मानसिकता, लोगों की मानसिकता, ठीक है, वो क्या करती है, सांप्रदायिकता उत्पन्न करती है। और अगर ऑफिशियली देखा जाएगा तो ऑफिशियल बेसिस पर कोई किसी प्रकार का कोई असमानता उत्पन्न नहीं की जाती, ओके। सांप्रदायिकता का मुख्य कारण क्या है? सांप्रदायिकता, पृथक्करण की भावना, समाजवाद की भावना, संघर्ष की भावना, न्याय की भावना। तो यहाँ पे क्या होगा, पृथक्करण की भावना। ये मैंने लिखाया भी है, सुबह की जो भी मॉर्निंग क्लास कर रहे हैं उनको मैंने ये कराया भी है। सांप्रदायिकता का मुख्य कारण क्या है, पृथक्करण की भावना मुख्य कारण है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांप्रदायिक गुट किस भावना से ओतप्रोत होते हैं? जो संप्रदाय आधारित जो गुट होते हैं, लोगों का समूह होता है, वो किस भावना से जुड़े होते हैं? संकीर्ण भावना, धार्मिक कट्टरता, धार्मिक भावना, नैतिक भावना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, धार्मिक भावना से, ये सॉरी यहाँ पर धार्मिक कट्टरता होगा, ठीक है। कट्टरता और भावना दोनों में डिफरेंस है। भावना, भावना उस पर विश्वास करना ये होगा, और कट्टरता विश्वास से ऊपर का विश्वास होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये चीज़, ठीक है। यहाँ पर तब ये तुलनात्मक स्वरूप भावना आ जाएगा, भावना का तुलनात्मक स्वरूप हो जाता है। तो सांप्रदायिक गुट की किस भावना से उत्प्रोत है? धार्मिक कट्टरता से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए हम नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। देखिए इसमें कुछ आपको दिखाई देगा थोड़ा धुंधला, लेकिन फिर भी मैं प्रयास करूँगा पूरा अच्छे से पढ़ने के लिए, आपको दिक्कत नहीं होने पाएगी, ये ऐसी मैं आशा कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो किस भावना को से सांप्रदायिकता को बल मिलता है? ध्यान सुनिएगा, किस भावना से सांप्रदायिकता को बल मिलता है? तो धार्मिक, धार्मिक, धार्मिक सामाजिक मान मनोवृत्ति, सामाजिक मनोवृत्ति, सांस्कृतिक मनोवृत्ति और इसमें क्या है, शैक्षिक मनोवृत्ति। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? धार्मिक सामाजिक मनोवृत्ति, ठीक है। धार्मिक आधार पर ही मनोवृत्ति मिलती है किसे, किसे बल, सांप्रदायिकता को बल मिलती है, धार्मिक मनोवृत्ति का ही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांप्रदायिकता सामाजिक व्यवस्था में उत्पन्न करती है, क्या उत्पन्न करती है? प्रेम, वैमनस्य, प्रेम, संघर्ष, सौहार्द। तो इसमें क्या उत्पन्न करता है? संघर्ष उत्पन्न करता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये चीज़।
मैंने क्या कहा? मैंने कहा कि ये जो सांप्रदायिकता है, ये देखिए यहाँ पर प्रेम नहीं है, यहाँ पे द्वेष है, वैमनस्य, ठीक है। तो सांप द्वेष है यहाँ पे, प्रेम नहीं है, ध्यान सुनिएगा, द्वेष, ये द्वेष, ओके, ये वाला द्वेष। तो यहाँ पर सांप्रदायिकता जो है वो किस प्रकार की सब व्यवस्था व्यवस्था उत्पन्न करती है? तो द्वेष वैमनस्य की व्यवस्था उत्पन्न करती है। फिर से मैं बोल दे रहा हूँ ऑप्शंस, आप सुन लीजिए, द्वेष वैमनस्य, प्रेम, सौहार्द और संघर्ष। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सांप्रदायिकता संबंधित समस्या किसके लिए एक रोग माना जाता है? सांप्रदायिकता जैसी समस्या जो है वो किसके लिए रोग माना जाता है? तो समाज के लिए, व्यक्ति के लिए, संस्था के लिए, समिति के लिए। तो ये किसके लिए रोग माना जाता है? समाज के लिए रोग माना जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये चीज़। सांप्रदायिकता जैसी समस्याओं से निपटने हेतु निम्न में से किस मूल मंत्र के, मूल यंत्र के रूप में स्वीकार किया जाए, जाना चाहिए? किसे, मतलब समस्याओं के निपटाने के लिए क्या उपाय किया जाए? तो सरकार के नियंत्रण को, आध्यात्मिक मूल्यों की स्थापना करना, कानून को। तो ये सब सारे डी आंसर, सारे आंसर सही हो जाएंगे कि या तो नैतिक मूल्यों का विकास किया जाए, नैतिकता का विकास होने पर लोगों में भाईचारे, बंधुत्व की भावना का विकास होगा, ठीक है। सरकार का नियंत्रण इस पर होना चाहिए और कानून भी कठिन से कठिन बनने चाहिए जिससे एक धर्म दूसरे धर्म को चोटिल ना कर सके। ओके, तो डी आंसर इसका हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांप्रदायिकता को समाप्त किया जा सकता है किसके आधार पर समाप्त किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहित करके, राष्ट्र स्थानीय एकता को प्रोत्साहित करके, ए और बी दोनों। इसमें आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर होगा, इसमें आंसर हो जाएगा ए आंसर। स्थानीय एकता नहीं, राष्ट्रीय एकता, राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहित करके हम सांप्रदायिकता को समाप्त कर सकते हैं, सांप्रदायिकता को समाप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांप्रदायिकता जैसी गंभीर समस्या निम्न में से किसके लिए अधिक घातक है? निम्न में से बोला गया है सांप्रदायिकता जैसी गंभीर समस्या निम्न में किसके लिए अधिक घातक है? राष्ट्र के लिए, व्यक्ति के लिए, समाज के लिए, सभी के लिए ये होगा, ठीक है, घातक। नेक्स्ट है, पृथक प्रतिनिधित्व से तात्पर्य क्या है? ध्यान सुनिएगा, पृथक प्रतिनिधित्व से तात्पर्य है रंग के आधार पर पृथकता, वर्ग के आधार पर पृथकता, धर्म, जाति, भाषा के आधार पर पृथकता। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी नहीं, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अगर ध्यान देंगे तो उपरोक्त सभी होगा, यानी रंग के आधार पर, यानी यहाँ पे हो जाएगा प्रजाति, स्पीसीज, वर्ग के आधार पर यहाँ पे हो जाएगा क्लास, और धर्म, जाति, भाषा के आधार पर पृथकता, ये सब सारी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सबके आधार पर पृथकता उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धार्मिक दृष्टिकोण से भारत निम्न में से किस श्रेणी के राष्ट्र में आता है? धार्मिक दृष्टिकोण से भारत किस, तो आपको पता होगा धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र में आता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहूँगा कि धर्मनिरपेक्ष की डेफिनेशन क्या होती है। मेनली धार्मिक दृष्टिकोण से भारत निम्न में से किस श्रेणी के राष्ट्र में आता है? धार्मिक कट्टर, धार्मिक सापेक्ष, धार्मिक परायण, धर्मनिरपेक्ष। तो धर्मनिरपेक्ष क्या है? यहाँ पर एक ऐसा राष्ट्र जिसको जो सभी धर्मों को समान मानता है, किसी धर्म विशेष को वरीयता नहीं देता है, ठीक है, सभी धर्म को सर्वधर्म समभाव की भावना से देखने का प्रयास करता है, सभी धर्म के लोगों को अपने धर्म के एक्सप्रेशन करने का अधिकार प्रदान करता है, राइट। ये हमारे संविधान की विशेषता है। अब इस आधार पर अगर एक आपसे आपका विचार जानना चाहूँ तो ये है कि क्या भारत धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, तो इसके आधार पर क्या धर्म मानता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यस, धर्म को अपनाता है लेकिन धर्म विशेष को नहीं मानता, राइट, धर्म विशेष को वरीयता नहीं देता है। अगर धर्म विशेष धर्म को मानता ना होता तो इतने सारे धर्म का डिस्क्रिप्शन ना देता, ठीक है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? D answer is the correct answer. Next question, एक धर्मनिरपेक्ष निरपेक्ष राष्ट्र के रूप में भारत में संपूर्ण धर्मों के साथ किस प्रकार का व्यवहार किया जाता है? ध्यान सुनिएगा, एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र राष्ट्र के रूप में भारत में संपूर्ण धर्मों के साथ क्या किस प्रकार का असमान, अनुचित, उचित, किस प्रकार समान व्यवहार किया जाता है। धर्मनिरपेक्षता का आशय क्या है? धर्म, सर्वधर्म समभाव, धार्मिक कट्टरता, विशेष वर्ग, साधर्म, धार्मिकता का ह्रास। तो क्या हो जाता है? सर्व, सर्वधर्म समभाव, सभी धर्म समान है, ठीक है, ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, धर्मनिरपेक्ष होने से तात्पर्य, धर्मनिरपेक्ष होने से तात्पर्य अधर्मी होना, अर्थात संकुचित धार्मिकता पर चलना नहीं होता है, बल्कि उसका तात्पर्य पूर्णतः आध्यात्मिक होना होता है। यह कथन किसका था? अंबेडकर का था, डॉक्टर राधाकृष्णन, अरस्तु, इनमें से कोई नहीं। फिर से सुन लीजिए, ये कथन मैं फिर से पढ़ दे रहा हूँ। देखिए लिखा है, धर्मनिरपेक्ष होने से तात्पर्य अधर्मी होना अथवा संकुचित धर्म पर चलना नहीं होता, बल्कि उसका तात्पर्य आध्यात्मिक होना होता है। अब देखिए आध्यात्मिक का यहाँ पे कई लोग इसका मीनिंग लगाते हैं कि धर्म से होता है, लेकिन नहीं, इसका किसी धर्म विशेष से आध्यात्म का आशय नहीं होता है। आध्यात्म का आशय होता है मानव कल्याण, यानी मानव का सुख, मानव का मानव का दुख, मन, मानव मानव का दुख है, दुख का कारण है, मानव मानव का सुख का कारण है। ये मतलब कि खुद ही को कारण मानता है, ठीक है, चाहे सुख का हो दुख का हो किसी प्रकार का। और मानव मानव की सेवा करना ये है आध्यात्मवाद का उद्देश्य, ठीक। तो इसमें इसका आंसर हो जाएगा बी आंसर, राधा कृष्णन का ये स्टेटमेंट था। आई होप ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और अब तक जिसने इन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें, और प्लेलिस्ट में जाकर इससे संबंधित जो भी सारी वीडियो हैं वो जाकर देखें। बहुत सारी वीडियो आपको क्वेश्चन से रिलेटेड unit वाइज आपको प्रोवाइड की गई हैं और आगे भी प्रोवाइड करती रहेंगी, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन भी पुश कर दीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन तुरंत ही मिल जाए। और आपको UGC NET का प्रथम प्रश्न पत्र भी आपको इस पे इस पे कराया जाता है। तो आप आप इन नंबर फिर से नोट कर लीजिए, nine eight zero seven seven eight one six four zero. देखिए मैं एट लिखा नहीं, हाँ, nine eight zero seven seven eight one six four zero ये नंबर है। इस नंबर पर आप UGC NET के प्रथम प्रश्न से संबंधित या सोशियोलॉजी से संबंधित कोई भी क्वेरीज हो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। देखिए मैं थोड़ा गलत लिख दिया हूँ, मैं फिर से लिख दे रहा हूँ, अगर आपको असुविधा हो गई हो तो। Nine eight zero seven seven eight one six four zero ये नंबर है। Okay, thank you so much.